नासकार बच्चों, बच्चों वीडियन पॉब्लिक स्कून के यूटूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है बच्चों आज की हमारी जो वीडियो है वो तक्सया 6 की संस्क्रिट 20 से की पाथे पुस्तक पर आधारित है बच्चों आपकी पुस्तक का नाम है रुचीराबाग एक बच्चों हमने पिछली वीडियो में इस पुस्तक का सात्मा जैए पड़ा था आज की वीडियो में हम हश्ट में पाथे यानि आठमा पाथ पड़ेंगे जिसका नाम है शुक्तिस बकय है यह पाट का शिर्षक है सुक्तिश बक्य है, सुक्तिश कार होता है अच्छी उक्ति यानि अच्छी बात बक्य यानि कहना, अच्छी बातों को कहना, इस पाट में हम सीखेंगे, चलो पढ़ना शुरू करते हैं, पहला स्लोक इसमें कि उद्यमेन ही सिध्यंती कार्याणी नय मनो रथाई, नय ही सुक्तस्य सिंगहस्य प्रविशंती मुखे मृगा, इसमें बता गया कि उद्यमेन ही प्रिश्रम से ही सिध्यंती सिध होते हैं, कार्याणी परतेक कारिये, नय मनो रथाई इच्छाओं से नही इसमें मेहनत करने का संदेश दिया गया है कि मेहनत करने से या प्रिश्रम करने से हमारे परतेक कारिये सिद्ध होते हैं केवल इच्छाउं से नहीं इच्छाम अत्र से सिद्ध नहीं होते परतेक कारिये केवल मेहनत से ही सिद्ध होते हैं उधान दिया है नय ही सुक्तस्य सिंगहस्य प्रविशंती मुखे म्रगा, म्रगा होती हिर्ण, सिंगहस्य यानि शेर के मुखे यानि मुख में, यानि सोय हुए सेर के सुक्तस्य सिंगहस्य यानि सोय हुए सेर के मुख में जो हिर्ण होता वो अपने आप प्रवेश नहीं कर स दुबार देखो कि मेहनत से सारे कारिय सिध होते हैं इच्छाओं से नहीं जिस परकार सोय वे शेर के मुह हमें हेर्ण अपने आप प्रवेश नहीं कर सकता हेर्ण को प्राप्त करने के लिए शेर को मेहनत करने पड़ेगी उसी परकार परते कारिये को सिध करने के लिए पुर पुस्तक के अंदर पठीत पढ़ा गया पढ़ा गया अध्याय जीवने जीवन में नईव साधित जीवन में जब तक सिध नहीं होता यानि जीवन में जब तक नहीं ढलता हमारे व्यवार में वह जब तक नहीं आता किम भवे तेन पाठने जीवने योने सार्थक है यानि जीवन में पढ़ा हुआ पाठ अगर जब तक व्यवार में नहीं आएगा हमारे नेचर में नहीं आएगा वह सार्थक सिध नहीं होता दोवार से देख लो पुस्तक में पढ़ा गया पाठ अगर जीवन में व्यवार में नहीं आता तो वह पढ़ावा पाठ सार्थक सिध नहीं होता अगला है प्रिये वाक्य परदानेन सर्वेत उस्यंती मानवाह तस्मात ही प्रियम ही वक्तव्यम वचने का दरिद्रता प्रिये वाक्य परदानेन प्रिये यानि मधूर वाक्य यानि बातचीत वाक्य को परदानेन बोलने से यानि मधूर वानी बोलने से सर्वे यानि सभी परकार के जीव तुस्यंती खुश परसंद हो जाते हैं प्रिये वाक्य बोलने से मधुरवाणी का प्रियोग करने से सभी प्राणी परसंद हो जाते हैं तस्मात ही प्रियम ही वक्तव्यम वचने का दरिद्रता तस्मात है तो किसलिए प्रिये वाक्य बोलने में दरिद्रता का होना किस लिए यानि प्रिये वाक्य बोलने में गरीबी कैसी ये कहा गया कि हमें परतेक वैक्ति के साथ मधुर वानी का ही प्रियोग करना चाहिए, मीठा ही बोलना चाहिए मधुर वाक्य बोलने में हमें गरीबी या क्रिपनता नहीं दिखाने चाहिए क्योंकि प्रिये वाक्य बोलने से ही सभी प्राणी प्रसंद होते हैं, खुश होते हैं अगला देखो, गच्छन पीपी लगो याती योजना नाम सतान्य अपी अगच्छन वाइतनयो अपी पदम एकम ने गच्छती, गच्छन यानि जाते हुए पीपी लगो चीटा एक चीटी होती है यह नर्व चीटा याती मतलब जाते हुए यानि जाते हुए चीटा सो योजन को भी प्राप्त कर लेता है जब चीटा चलना प्रारम कर देता है तो वह सो योजन की दूरी को भी प्राप्त कर लेता है और अगच्छन ने जाती हुए भी वाईतन नयोग यानि गुरूड भी गुरूड देवता भी अगर ने चले तो वह एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकता कहने का भाव यह है कि कुछ पाने के लिए कुछ कर्म करना अवस्या जरूरी होता है उसी परकार यहाँ पर दर्शाया है कि जब नर्चीटा चलने लगता है तो वह सो योजन की दूरी को भी प्राप्ते कर लेता है और जो गुरूड होता है वह अगर नहीं चलता वह गती नहीं करता तो वह एक कदम भी आगे नहीं चल सकता उसी परकार कुछ पाने के लिए करम अवस्य ही करना पड़ता है अगला स्लोग है काके होता है कववा, कृष्ण यानि काला, कववा काला होता है, पीक यानि कोयल और कववे में यानि कववा भी काला होता है, और कोयल भी काली होती है, फिर इन दोनों में, यानि कववे और कोयल में क्या अंतर है, तो देखो वसंत समय प्राप्ते, वसंत रीटू, यानि वसंत रीटू के आने पर, प्राप्तेकार्थ है, आने पर, काक है, काक है, पीक है, पीक है, काक है, यानि कववा कववा होता है और कोईल कोईल होती है ऐसा क्यों कहा है क्योंकि कववे का रंग भी काला होता है और कोईल का रंग भी काला होता है फिर उन दोनों में भेद पूछा है कि भेद क्या होता है उन दोनों में यानि जब वशंत्रीतु आती है तो कववा काउं काउं क एकसा होता है लेकिन वानी के कारण ज्यादा महतु कोयल का होता है इसलिए कहा कि वसंत रितु के आने पर कववा कववा ही होता है और कोयल कोयल ही होती है दोवार से देख लोगी कववा भी काला होता है और कोयल भी काली होती है फिर इन दोनों में कववे और कोयल में क्यांतर होता है वसंत रीतु के आने पर कववा कववा होता है और कोयल कोयल होती है यह इसकी हिंदी थी बच्चवागी इसके सब्धार्थ है उद्यमेन यानि प्रिश्रम से मेहनत से साथ में इंगलिस पी दी है by hard work मनोरत है इसका आर्थ होता मन की इच्छा से यानि इच्छा मात्र स से कारिय सिध्ध नहीं होता मेनत से ही कारिय सिध्ध होता है सिंग है यानि शेर म्रिगा होता है हीरन ये पशु है दरित्रता दीनता या क्रिपनता प्रियवा के प्रदानेन कार्थ है प्रियवचन बोलने से तुष्यंती संतुष्ठ होते हैं या प्रसंद होते हैं मानवाह मनुस्य, सभी मनुस्य भोचन है, तस्मात तो किसलिए वक्तव्यम बोलना चाहिए, वचने यानि बोलने में साधिते उप्योग किया गया है, भवेत होगा या होना चाहिए, आगे है सार्थक है, अर्थ पूरण या प्रियोजन युक्त, काके होता है कववा, कृष्ण है, काला, पिक है यानि कोयल, पिक काके हो, कोयल और कववे में है, दोनों में क्या अंत्र बता था, प्राप्ते यानि आने पर गच्छन जाता हुआ, पिपी लगए है, नर्चीटी एक मादा चीटी होती है, एक नर्चीटी होती है, याती माने जाता है, योजना नाम, योजना नाम कहते हैं, च्यार कोसों का, यानि च्यार कोस में लगभग 12 किलोमेटर होते हैं शतानी, सो, अगच्छन ने चलते हुए, अर्थार्थ ने जाते हुए, वाइतने का होता है, गरुड बच्छो ये थे, आपके सब्दार्त, आज के लिए बच्छो इतना ही, ये 5 सलोग थे, आपने इसकी हिंदी, अपनी खोपि में नोट करनी है, और इन सब्दार्थां को भी और याद रखना है, आज के लिए बच्छो इतना ही, कल हम अगले पार्ट की वीडियो बनाएंगे अगने वा